जय हिंद दोस्तों, आशा करता हूँ कि आप सब लोग बेहतर होंगे। दोस्तों एमपीपीएससी प्रीलिम्स की परीक्षा निकट है और जब इसके सिलेबस की बात करते हैं तो इसमें 10 यूनिट दिखाई पड़ते हैं। ये जो 10 यूनिट है, ये 10 यूनिट का अगर हम आखिरी यूनिट की बात करें इकाई 10 की, तो इसमें आयोग दिए गए हैं। और जब इन आयोगों की बात की जाती है तो छात्रों के जो सामान्य से क्वेश्चन सामने आते हैं वो ये कि इसमें प्रश्न कैसे आएँगे और प्रश्न का लेवल क्या होगा, कितने प्रश्न पूछे जा सकते हैं। इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए हम हमारे इस यूट्यूब चैनल पर आज से एक लेक्चर श्रृंखला स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें हम अलग-अलग लेक्चर्स के माध्यम से इन अलग-अलग आयोगों को लेकर डिस्कस करेंगे, इनसे संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। क्लियर? प्रश्न तो हम डिस्कस करेंगे, लेकिन सबसे पहले आज के इस लेक्चर में हम बात करते हैं कि आयोग जो शब्द है इसका अर्थ क्या होता है। दोस्तों, आयोग शब्द को इंग्लिश में कमीशन कहते हैं और इसका अर्थ है, जिसको आप इस प्रकार से समझ सकते हैं कि जो सरकार है, आपका जो शासन होता है, इस शासन को कई सारे दायित्वों का निर्वहन करना पड़ता है। तो कई बार ये देखा होगा कि जो शासन है वो कई सारे काम जो होता है उसको लेकर सजेशंस या उसका प्रारूप तैयार करने के लिए वो काम या वो दायित्व या वो कर्तव्य जो होते हैं वो किसी व्यक्ति या संस्था को सौंप देता है। अब ये कर्तव्य जो है वो किसी व्यक्ति को भी सौंप सकता है और किसी संस्था को भी सौंप सकता है। तो जब ये व्यक्ति और संस्था को ये काम, दायित्व या कर्तव्य सौंपे जाते हैं तो इसे हम कहते हैं आयोग। अर्थात ये संस्था और व्यक्ति जिसको ये सारे काम, दायित्व, कर्तव्य सौंपे गए हैं, वही क्या कहलाएगा आपका आयोग कहलाता है। ठीक है, आयोगों के अगर हम प्रकार की बात करें दोस्तों तो ये दो प्रकार के होते हैं। आयोग कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के आयोग होते हैं। एक प्रकार के आयोग को बोला जाता है संवैधानिक आयोग और दूसरे जो आयोग होते हैं इनको बोला जाता है सांविधिक आयोग। ये जो सांविधिक आयोग होते हैं इनको वैधानिक आयोग भी कहा जाता है, विधिक आयोग भी कहा जाता है। अब संवैधानिक आयोग किसे कहते हैं? जिनका वर्णन संविधान में है। जैसे आर्टिकल 324 में निर्वाचन आयोग दिया है, ELECTION_COMMISSION दिया है, तो ये ELECTION_COMMISSION किस प्रकार के आयोग हो गया? संवैधानिक आयोग। ठीक है, लेकिन संवैधानिक आयोग के विपरीत सांविधिक आयोग क्या होते हैं? वे आयोग जो संविधान में नहीं लिखे गए, लेकिन जो देश की संसद है या राज्य के विधानमंडल के द्वारा अधिनियम के द्वारा ये बनाए जाते हैं, तो उसे हम कहते हैं सांविधिक आयोग। जैसे कि महिला आयोग। अब ये जो महिला आयोग है ना, ये आयोग है एक सांविधिक आयोग। क्यों? क्योंकि भारत की संसद ने 1990 में एक अधिनियम बनाकर इस आयोग को बनाया है, इसलिए सांविधिक आयोग है। तो संवैधानिक आयोग जो जिसका संविधान में वर्णन है किसी न किसी आर्टिकल के अंतर्गत, और सांविधिक आयोग वो जिसका संविधान में वर्णन नहीं है लेकिन संसद या राज्य के विधानमंडल के द्वारा एक बोल सकते हैं कि अधिनियम बनाकर इनको बनाया जाता है। और ये आयोग दो स्तर पर होते हैं दोस्तों। जो केंद्र सरकार के आयोग होते हैं वो अलग होते हैं, राज्य के आयोग अलग होते हैं। जो आयोग केंद्र में संसद के द्वारा बनाए जाते हैं वो केंद्रीय होते हैं, जो राज्य के विधानमंडल के द्वारा बनाए जाते हैं, वो राज्य आयोग कहलाते हैं। ठीक है, चलिए आज के इस लेक्चर में हम हमारे इस लेक्चर श्रृंखला के पहले आयोग की बात करते हैं। पहला आयोग है आपका भारतीय निर्वाचन आयोग। इससे संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्नों को देखते हैं। ठीक है, चलिए पहला प्रश्न है आपका, भारतीय संविधान में निर्वाचन संबंधी उपबंध कहां वर्णित है? तो दोस्तों इसका उत्तर है 324 से 329। आर्टिकल नंबर 324 से 329 के अंतर्गत निर्वाचन संबंधी सभी उपबंध दिए गए हैं और ये जो आर्टिकल है ये संविधान के भाग 15 के अंतर्गत आते हैं, याद रखना। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, भारत का संविधान निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किस एक में एक निर्वाचन आयोग का प्रावधान करता है? तो किसके अंतर्गत निर्वाचन आयोग की व्यवस्था है? तो याद रखेंगे अनुच्छेद नंबर 324 जो है उसके अंतर्गत निर्वाचन आयोग की व्यवस्था की गई है। क्लियर? और ये जो निर्वाचन आयोग है ये संसद के चुनाव करवाएगा, ये निर्वाचन आयोग राष्ट्रपति के चुनाव करवाता है, ये निर्वाचन आयोग उपराष्ट्रपति के चुनाव करवाता है और यही निर्वाचन आयोग राज्य के विधानसभा के चुनाव भी करवाता है। क्लियर? तो याद रखिएगा कि विधानसभा के चुनाव हो राज्यों में, उपराष्ट्रपति के चुनाव हो, राष्ट्रपति के चुनाव हो या संसद के चुनाव हो, इन सभी चुनावों को करवाने के लिए ही 324 के तहत निर्वाचन आयोग बनाया जाता है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट प्रश्न है आपका, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त को किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? दोस्तों याद रखना है कि जो भी केंद्रीय स्तर के संवैधानिक संस्थान है, बड़े संस्थान हैं, उनमें जो अध्यक्ष सदस्यों का अपॉइंटमेंटेशन होता है, नियुक्ति होती है, वो राष्ट्रपति के द्वारा ही होती है। तो इसका उत्तर भी आपका क्या होगा? राष्ट्रपति ही होगा। भारत के मुख्य चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति जो होती है वो राष्ट्रपति के द्वारा ही की जाती है और इसके लिए भारतीय संविधान के आर्टिकल नंबर 324 का क्लॉज 2 आता है। ठीक है, आर्टिकल नंबर 324 के क्लॉज 2 के अंतर्गत यह व्यवस्था की गई है कि राष्ट्रपति के द्वारा मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति की जाएगी। अगला प्रश्न है, मुख्य निर्वाचन आयुक्त एवं अन्य निर्वाचन आयुक्तों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो दोस्तों यहां याद रखना है कि 6 वर्ष या 65 वर्ष जो पहले हो जाए, यही हमारे देश में जो केंद्रीय निर्वाचन आयोग है उसके मुख्य निर्वाचन आयुक्त और अन्य आयुक्तों का कार्यकाल होता है। ठीक है, कितना? 6 वर्ष या 65 वर्ष की आयु। अब 6 वर्ष का मतलब क्या कि कार्यकाल की जो अवधि रहेगी वो 6 वर्ष होगी, लेकिन कोई भी व्यक्ति 65 वर्ष की उम्र से ज्यादा इस पोस्ट पे नहीं रह सकता। एग्जाम्पल समझें तो कोई व्यक्ति जिसकी उम्र 62 साल है तो वो 65 उम्र से ज्यादा इस पर नहीं रह सकता, मतलब वो केवल कितने साल तक इस पोस्ट पर रहेगा? 3 साल तक। लेकिन अगर किसी की उम्र कितनी है, 55 साल है, तो वो 61 पूरा कार्यकाल 6 वर्ष का अपना इस पे बिताएगा, है ना। तो 6 वर्ष या 65 वर्ष की आयु जो पहले हो वो इसका कार्यकाल होता है।
अगला प्रश्न है, भारत में राजनीतिक दलों को निम्नांकित में से किसके द्वारा मान्यता प्रदान की जाती है? तो भारत में राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करने का काम भारत का निर्वाचन आयोग करता है। भारत के निर्वाचन आयोग के द्वारा ही राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान की जाती है, साथ ही उनको चुनाव चिन्ह भी आवंटित किया जाता है। अगला प्रश्न है, निर्वाचन आयोग को तीन सदस्यीय आयोग किस वर्ष बनाया गया था? दोस्तों, इसका उत्तर आपका है 1989 में। याद रखना है 25 जनवरी को 1950 में भारत के निर्वाचन आयोग बनाया गया था। इसलिए हम हर साल 25 जनवरी को क्या मनाते हैं? वोटर डे मनाते हैं। तो वोटर डे कब मनाया जाता है? तो याद रखेंगे 25 जनवरी को। क्यों? क्योंकि इसी दिन 1950 में भारत के निर्वाचन आयोग को बनाया गया था। अब इस दिन से लेकर तो लगभग 15 अक्टूबर 1989 तक ये आयोग जो है वो एक सदस्यीय आयोग के तौर पर था। तो प्रारंभ में जो निर्वाचन आयोग था वो कैसा संस्थान था दोस्तों? तो याद रखेंगे एक सदस्यीय व्यवस्था थी। कैसी व्यवस्था थी? एक सदस्यीय व्यवस्था थी। लेकिन 16 अक्टूबर 1989 में इसमें दो अन्य आयुक्तों को जोड़ दिया गया। तो एक मुख्य आयुक्त प्लस दो अन्य आयुक्त मिलाकर कितने हो गए? तीन आयुक्त। तो पहले जो संस्थान एक सदस्य था वो तीन के साथ अब बहुसदस्यीय हो गया। लेकिन यहीं पर बात नहीं रुकी, 1990 में इसके जो दो अन्य सदस्य थे इनको फिर से अलग कर दिया गया। मतलब 1990 में ये वापस कैसा हो गया? एक सदस्यीय आयोग हो गया। और फाइनली 1993 के अक्टूबर में इसमें फिर से दो अन्य सदस्यों को ले आए। तो 1993 से ये कैसा है? तीन सदस्यीय आयोग के तौर पर स्थापित है। तो वर्तमान में जो निर्वाचन आयोग है वो तीन सदस्यीय निकाय है जो 1993 से चला आ रहा है। प्रारंभ में एक सदस्यीय था, 16 अक्टूबर 1989 को फिर तीन सदस्यीय हुआ, 1990 में फिर से एक सदस्यीय हुआ और 1993 से फिर से तीन सदस्यीय हो गया। वर्तमान में कैसा है? तीन सदस्यीय आयोग है निर्वाचन आयोग, जिसको हम बहुसदस्यीय आयोग के तौर पर देखते हैं। अगला प्रश्न है आपका, भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त का पद किसके समकक्ष होता है, किसके बराबर होता है? तो याद रखेंगे भारत का जो मुख्य निर्वाचन आयुक्त है इसका पद होता है सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के तुल्य होता है। जो सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश होता है इसी के बराबर इसका पद होता है और इसकी व्यवस्था अनुच्छेद नंबर 324 के क्लॉज 5 में की गई है। इसके तहत सुप्रीम कोर्ट के जज के बराबर हैसियत रखता है मुख्य निर्वाचन आयुक्त। याद रखेंगे यहां पर सिर्फ जज कहा है, न्यायाधीश कहा है, मुख्य न्यायाधीश नहीं कहा। तो आप मुख्य न्यायाधीश मत लगा के आइएगा, जो भी उत्तर होगा वो क्या होगा? सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के बराबर होता है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है आपका, निम्नांकित कार्यों में से कौन सा कार्य भारत के निर्वाचन आयोग से संबंधित नहीं है? क्वेश्चन में क्या कहा गया है? कौन सा कार्य निर्वाचन आयोग से संबंधित नहीं है? तो मतदाता सूची तैयार करने का काम निर्वाचन आयोग का है, निर्वाचन आयोग मतदाता सूची तैयार करता है।
संसद के चुनाव भी करवाता है, राज्य विधानमंडल के चुनावों का संचालन भी करता है ये। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के पदों के लिए चुनाव का काम भी निर्वाचन आयोग करता है केंद्रीय स्तर का। इसका मतलब जो डी है वो आपका उत्तर होगा। विधानमंडलों के चुनाव के लिए उचित उपबंध का प्रावधान करना निर्वाचन आयोग का काम नहीं है, याद रखना आप लोगों को। अगला प्रश्न है दोस्तों आपका, राष्ट्रपति के, राष्ट्रपति का चुनाव निम्न में से किसके द्वारा संचालित किया जाता है? तो याद रखना है, राष्ट्रपति का चुनाव भी भारत के निर्वाचन आयोग के द्वारा ही करवाया जाता है। ठीक है, भारत के राष्ट्र, भारत का जो राष्ट्रपति होगा उसका जो चुनाव होता है वो भारत के केंद्रीय निर्वाचन आयोग के द्वारा करवाया जाता है और इसकी व्यवस्था की गई है संविधान के आर्टिकल नंबर 55 में। भारतीय संविधान का आर्टिकल नंबर 55 जो होता है वो कहता है राष्ट्रपति का इलेक्शन, और यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि केंद्र के निर्वाचन आयोग के द्वारा एकल संक्रमणी मत पद्धति से, याद रखेंगे मत पद्धति का नाम क्या है, एकल संक्रमणीय मत पद्धति से होता है। और कौन सी प्रणाली है तो याद रखेंगे समानुपातिक, समानुपातिक मत प्रणाली से ये इलेक्शन किए जाते हैं। तो ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है कि समानुपातिक मत प्रणाली का यूज होता है एकल संक्रमणीय पद्धति के तहत। आर्टिकल नंबर 55 के द्वारा भारत के राष्ट्रपति का चुनाव होता है और ये काम भारत का निर्वाचन आयोग ही करवाता है। और एक और याद रखना, ये चुनाव कैसे होते हैं, अप्रत्यक्ष चुनाव होते हैं राष्ट्रपति के। अप्रत्यक्ष चुनाव का क्या मतलब है, चुनाव दो प्रकार के होते हैं, एक प्रत्यक्ष और एक अप्रत्यक्ष। अप्रत्यक्ष का मतलब जनता के द्वारा जो चुने गए प्रतिनिधि हैं, वो प्रतिनिधि जब किसी को चुनते हैं तो उसको आप बोलते हैं अप्रत्यक्ष चुनाव। जब जनता खुद वोट डालने के लिए जाती है तो वो चुनाव होता है प्रत्यक्ष चुनाव, और जनता के द्वारा चुने गए कोई प्रतिनिधि हैं वो अगर वोट डालेंगे तो वो अप्रत्यक्ष चुनाव होता है। जैसे कि सांसद जो होता है वो जनता चुनती है, है ना, और जब सांसद किसी को चुनेंगे तो वो चुनाव अप्रत्यक्ष होगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है आपका, निम्न में किसका संबंध भारत के चुनाव आयोग से नहीं है? निर्वाचन आयोग के समय, निर्वाचन के समय दलों एवं उम्मीदवारों के लिए आचार संहिता का निर्माण करना। दोस्तों आचार संहिता का निर्माण चुनाव आयोग करवाता, बिल्कुल सही है। चुनाव चिन्ह का आवंटन करना, चुनाव चिन्ह का आवंटन भी निर्वाचन आयोग करवाता, ये भी सही है। नेक्स्ट है चुनाव की वैधता का निपटारा करना, और अगला है चुनाव शांतिपूर्ण ढंग से करवाना। तो चुनाव शांतिपूर्ण ढंग से करवाना भी चुनाव आयोग की ही ज़िम्मेदारी है। तो चुनाव की वैधता का जो निपटारा करना है वो किसका काम नहीं है, चुनाव आयोग का काम नहीं है। ये जो काम करता है वो न्यायालय करता है, ठीक है ना, ये काम न्यायालय के द्वारा ही किया जाता है। एग्जाम्पल के तौर पर कि जैसे उपराष्ट्रपति का चुनाव होता है या जैसे हमारे देश में राष्ट्रपति का चुनाव होता है। अब राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का जो चुनाव होता है ये केंद्रीय निर्वाचन आयोग ही करवाता है। लेकिन अगर इसमें कोई विवाद होता है तो भारतीय संविधान का अनुच्छेद नंबर इकहत्तर जो होता है वो इसके विवादों को निपटारा करने की ज़िम्मेदारी किसको देता है? सुप्रीम कोर्ट को देता है। ठीक है? तो इस प्रकार से न्यायालय जो होता है वही चुनाव की वैधता का निपटारा करता है कि चुनाव वैध होंगे कि अवैध होंगे। संसद के सदस्य की निर्भरता से संबंधित प्रश्न का विनिश्चय करते समय राष्ट्रपति निम्नलिखित में से किससे परामर्श लेता है? याद रखना है कि संसद सदस्यों की निर्भरताओं का विनिश्चय कौन करता है? तो ये करता है राष्ट्रपति। लेकिन राष्ट्रपति जब ऐसा करेगा तो किससे सहायता लेगा, किससे परामर्श लेगा? तो परामर्श लेता है भारत के निर्वाचन आयोग से। ठीक है, तो इस प्रकार से भारत का निर्वाचन आयोग जो होता है वो परामर्शदात्री काम भी करता है। भारत के निर्वाचन आयोग के परामर्श के बाद ही राष्ट्रपति संसद सदस्यों की निर्भरताओं पर विनिश्चित करता है और संसद सदस्यों की जो निर्भरताएँ वो भारतीय संविधान के अनुच्छेद नंबर 102 में दी गई हैं। संविधान का आर्टिकल नंबर 102 है, वो क्या कहता है? संसद सदस्यों की निर्भरताएँ, और इसका विनिश्चय जो होगा वो कौन करेगा? राष्ट्रपति करेगा। किसकी सहायता से? परामर्श से, निर्वाचन आयोग के परामर्श से करेगा। अगला क्वेश्चन है, वो कहता है कि न्यायालय द्वारा अपराधी घोषित किए गए व्यक्ति को चुनाव लड़ने से अयोग्य करार किया जाता है। कोई भी व्यक्ति जिसको न्यायालय ने अपराधी घोषित कर दिया तो उसको चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य कौन कहेगा? वो डिसाइड किया जाएगा भारत के निर्वाचन आयोग के द्वारा। ना तो सरकार करेगी, ना ही सर्वोच्च न्यायालय करेगा, ना ही संसद करेगी। जो निर्वाचन आयोग होगा वो ऐसे किसी व्यक्ति को जिसको आपने अपराधी घोषित कर दिया न्यायालय ने, तो उसको चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य करार दे देंगे। ठीक है, ये व्यवस्था जो है वो कौन करता है? निर्वाचन आयोग करता है भारत का। ठीक, अगला व्यवस्था है भारतीय निर्वाचन आयोग के प्रथम चुनाव आयुक्त कौन थे? तो प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? अगर ये प्रश्न आता है तो आपका उत्तर होना चाहिए सुकुमार सेन। सुकुमार सेन जो है वो भारत के पहले मुख्य चुनाव आयुक्त थे। और सबसे बड़ी बात तो ये है, कभी आपसे एग्जाम में पूछा जाए तो याद रखना कि ये सुकुमार सेन जो थे ना, ये बंगाल से थे। क्लियर, ये बंगाल से रहे थे ना, ये याद रखना आप लोगों को। और सुकुमार सेन बंगाल से थे और इनको लगभग 1954 के आसपास हम बात करें तो इनको पद्म विभूषण भी मिला हुआ है। तो सुकुमार सेन को पद्म विभूषण भी दिया गया था 1954 में। क्लियर। और इनका जो कार्यकाल रहा था दोस्तों वो याद रखना है, लगभग 21 मार्च 1950 से लेकर 19 दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठावन तक ये इनका कार्यकाल था। तो 21 मार्च 1950 से 19 दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठावन तक आठ वर्ष लगातार ये अपने पद पर रहे थे, बंगाल से थे और 1954 में इन्हें पद्म विभूषण का पुरस्कार भी दिया गया था। क्लियर। अगला प्रश्न है आपका, भारत के निर्वाचन आयोग का उल्लेख भारतीय संविधान के किस भाग में है? तो भारतीय संविधान के भाग 15 में इसकी व्यवस्था की गई है। याद रखना है, मूल संविधान जो था भारत का उसमें 22 भाग दिए गए थे, और वर्तमान में हम कितने भागों की बात करते हैं? वर्तमान में हम संविधान में 25 भाग की बात करते हैं। भाग वो व्यवस्था है जहाँ संविधान में एक ही प्रकार की सभी चीजों को जब एक जगह संकलित किया गया है तो उस व्यवस्था को हम भाग कहते हैं। क्लियर? और वो जो भाग है, जैसे कि अब इलेक्शन से रिलेटेड जो भी हमको जानकारी चाहिए उसके लिए हम लोगों को किसमें जाना पड़ेगा? भाग 15 में। तो एक जैसी सारी जानकारी भाग 15 में आपको मिल जाएगी। ठीक है, तो भाग 15 में इस प्रकार की व्यवस्था की गई है अनुच्छेद नंबर 324 से लेके 329 के बीच में। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका है, भारत की प्रथम महिला मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन थी? तो ये भी याद रखिएगा कि भारत में एक महिला भी रही है जो मुख्य निर्वाचन आयुक्त के पो, की पोस्ट पर डिसाइड बोल सकते हैं नियुक्त की गई थी। उनका नाम था वी एस रमा देवी। दोस्तों वी एस रमा देवी जो है वो भारत की पहली महिला मुख्य निर्वाचन आयुक्त रह चुकी है जो 1990 में रही थी। याद रखना है 1990 में इन्हें इस पोस्ट पर रखा गया था। हालाँकि ये था कि ये ज्यादा समय तक के लिए नहीं थी कि ये अपना पूरा कार्यकाल इन्होंने पूरा किया हो, एक लिमिटेड टाइम के लिए थी। लेकिन हाँ, पहली महिला अगर कोई थी भारत में मुख्य निर्वाचन आयुक्त तो वो थी वी एस रमा देवी जी। ठीक है, 1990 में रही थी ये। अगला क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है देखते हैं जरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में वर्तमान में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो दोस्तों याद रखेंगे वर्तमान में भारत के जो मुख्य चुनाव आयुक्त हैं वो है सुशील चंद्रा। सुशील चंद्रा भारत के वर्तमान मुख्य चुनाव आयुक्त के तौर पर पदस्थ हैं, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। ये सुशील चंद्रा जी जो है ना वो यूपी से हैं। यूपी में एक क्षेत्र है जिसका नाम है चंदोसी, तो यूपी के चंदोसी से हैं और वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त के तौर पर हैं और ये 24वें नंबर के मुख्य चुनाव आयुक्त हैं, ये भी याद रखना। कौन से नंबर के हैं? 24वें नंबर के मुख्य चुनाव आयुक्त हैं, यूपी से हैं सुशील चंद्रा जी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आपका जो व्यवस्था है वो है निम्न में से कौन सा चुनाव भारत के निर्वाचन आयोग के द्वारा संपादित नहीं किया जाता? तो याद रखिएगा लोकसभा का चुनाव जो होता है वो भारत के निर्वाचन आयोग के द्वारा करवाया जाता है। इसके अलावा राज्यसभा का जो चुनाव होता है वो भी अप्रत्यक्ष होता है, लेकिन ये भी किसके द्वारा करवाया जाता है? भारत के निर्वाचन आयोग के द्वारा करवाया जाता है। राष्ट्रपति का चुनाव भी अप्रत्यक्ष होता है जो भारत के निर्वाचन आयोग के द्वारा करवाया जाता है। लेकिन जो स्थानीय निकाय होते हैं, स्थानीय निकाय जिसके अंतर्गत आपके नगर निगम आते हैं, है ना, नगर निगम के अलावा हम बात करते हैं कि पंचायत के जो चुनाव होते हैं, नगर पालिका के जो चुनाव होते हैं, ये जो चुनाव होते हैं इनको हम स्थानीय निकायों के चुनाव कहते हैं। और दोस्तों इस प्रकार के जो चुनाव होते हैं उसके लिए भारतीय संविधान में एक व्यवस्था की गई थी। भारत में भाग 9 और भाग 9 का जोड़ा गया है जो स्थानीय निकायों से संबंधित है। क्लियर है? और ये जो भाग 9 9 का है जिसमें इस प्रकार की व्यवस्था की गई, वहां पर आर्टिकल नंबर 243 के अंतर्गत हम बात करें तो एक आर्टिकल है 243 ट, जिसको इंग्लिश में के बोलेंगे, 243 के, इसके अंतर्गत पंचायत के चुनाव की बात की गई है। ठीक है, और इसी प्रकार से हम बात करें तो आर्टिकल नंबर 243 य क, इसके अंतर्गत नगर पालिका के चुनाव की बात की गई है। तो ये सारे चुनाव जो होंगे वो इन आर्टिकल के तहत होते हैं और इसके लिए कहा गया है कि राज्य निर्वाचन आयोग जो होता है, है ना, राज्य निर्वाचन आयोग जो होता है वो इन चुनावों को करवाने का काम करता है। इसका मतलब है कि इस प्रश्न के हिसाब से जो स्थानीय निकाय के चुनाव हैं वो भारत का निर्वाचन आयोग नहीं करवाता। भारत का निर्वाचन आयोग जो होता है वो राज्य के निर्वाचन, बोल सकते हैं कि जो भारत का निर्वाचन आयोग होता है वो बड़े चुनाव जैसे लोकसभा का चुनाव होना, राज्यसभा का चुनाव होना, राष्ट्रपति का चुनाव होना, उपराष्ट्रपति का चुनाव होना, विधानसभा के चुनाव होना, ये सब करवाता है। स्थानीय निकायों का जो चुनाव होता है वो राज्य निर्वाचन आयोग के द्वारा किया जाता है और हम आगे इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। अगला लेक्चर जो हमारा होगा वो राज्य निर्वाचन आयोग पर ही होगा, मध्य प्रदेश के निर्वाचन आयोग से रिलेटेड हम क्वेश्चंस करेंगे। लेकिन यहाँ पर मैंने इस क्वेश्चन से अतिरिक्त आपको जो जानकारी दी वो क्या है कि स्थानीय निकायों के जो चुनाव होते हैं वो भारतीय संविधान के आर्टिकल 243 में 243 ट के तहत पंचायत के चुनाव होते हैं, 243 य क के तहत नगर पालिकाओं के चुनाव होते हैं। मतलब इनके लिए एक अलग व्यवस्था की गई है। अगला प्रश्न है आपका, मुख्य चुनाव आयुक्त को पदच्युत करने का काम कौन करता है, तो किस आधार पर किया जा सकता है? क्वेश्चन एक बार फिर पढ़ता हूं, मुख्य चुनाव आयुक्त को पदच्युत कर किया जा सकता है, किसको द्वारा किया जा सकता है? तो पहला ऑप्शन है संसद के दोनों सदनों के दो तिहाई बहुमत से, उस प्रक्रिया द्वारा जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों पर लागू होती है, और ए और बी दोनों। इसका उत्तर क्या होगा? ए और बी दोनों। मतलब कि जो मुख्य चुनाव आयुक्त होता है उसको संसद के दोनों सदनों के दो तिहाई बहुमत के द्वारा हटाया जाता है और उस प्रक्रिया से हटाया जाता है जो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश को हटाने के लिए प्रयोग की जाती है। क्लियर? और इस प्रकार की व्यवस्था जो है वो 324 के क्लॉज 5 में दी गई है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 324 के क्लॉज 5 में यह व्यवस्था दी गई है कि किस प्रकार से आप सर्वोच्च न्यायालय, सॉरी, मुख्य चुनाव आयुक्त को हटाते हैं। इसके लिए व्यवस्था ये होती है कि सर्वोच्च न्यायाधीश के न्यायाधीशों को हटाने की जो व्यवस्था वही इसमें की जाएगी। ठीक है, क्या होगा, पहले एक समिति बनाई जाती है, वो जांच करती है, रिपोर्ट संसद में देती है, उस पर बहस होती है, उस पर दो तिहाई बहुमत से अगर पास हो जाती है तो चुनाव आयुक्त पद से हटाया जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत के अन्य निर्वाचन आयुक्तों को किसके द्वारा हटाया जा सकता है? यह अच्छा प्रश्न है, यह भी आपको ध्यान रखना है कि भारत के अन्य निर्वाचन आयुक्तों को मुख्य निर्वाचन आयुक्त के परामर्श पर राष्ट्रपति के द्वारा हटाया जा सकता है। हटाता कौन है? राष्ट्रपति। किसके परामर्श पर? मुख्य निर्वाचन आयुक्त के परामर्श पर ही इसको हटाता है। और यह व्यवस्था भी भारतीय संविधान के अनुच्छेद 324 के क्लॉज 5 के तहत आती है। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन है, भारत का निर्वाचन आयोग 5 सदस्यीय निकाय है। क्लियर, यहां देखना है कितने सदस्य निकाय की बात कर रहा है, 5 सदस्यीय। दूसरा है, संघ का गृह मंत्रालय आम चुनाव उपचुनाव दोनों के लिए चुनाव कार्यक्रम तय करता है।
तीसरा आपका है निर्वाचन आयोग मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों के विभाजन विलय से संबंधित विवाद निपटाता है। क्लियर? प्रश्न को देखिए कि पहला प्रश्न में पहले कथन में क्या दिया गया है कि भारत का निर्वाचन आयोग पाँच सदस्यीय, ऐसा तो नहीं है। भारत का निर्वाचन आयोग तो तीन सदस्यीय, मतलब ये कथन गलत हो गया। दूसरा कथन है संघ का गृह मंत्रालय आम चुनाव और उपचुनाव दोनों के लिए चुनाव कार्यक्रम तय करता, बिल्कुल नहीं, इस प्रकार के चुनाव कार्यक्रम भारत का निर्वाचन आयोग तय करता है। और तीसरा है मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों के विभाजन विलय से संबंधित विवाद कौन निपटा रहा है, तो ये सही है। ये जो विवाद होते हैं ये कौन निपटाता है, भारत का निर्वाचन आयोग निपटाता, तो ये वाला सही है। तो मतलब केवल तीन जो है वो सही है और बाकी दो कथन कैसे हैं आपके गलत है, इसलिए हमने क्या लगाया, केवल तीन कथन को सही लगाया है। ठीक है, समझ गए होंगे आप कैसे हमने इसको सॉल्व किया। अगले प्रश्न को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है वो भी इसी प्रकार का है कथन वाला, जरा इसको डिस्कस करेंगे। भारत के निर्वाचन आयोग के निम्नलिखित में से कौन से कृत्य हैं? जो नीचे तीन कथन दिए गए हैं इनको पढ़ना है, इनको पढ़ के ये पहचानना है कि कौन से काम जो है वो भारत का निर्वाचन आयोग करता है। पहला, लोकसभा के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष तथा राज्यसभा के सभापति पदों के लिए निर्वाचन कराना, क्या ये सही है? अध्यक्ष पद का निर्वाचन क्या निर्वाचन आयोग कराता है? तो आपको ये समझना है क्या होगा। नगर पालिकाओं और नगर निगमों के लिए निर्वाचन करवाना, तो क्या नगर पालिकाओं और नगर निगमों के जो इलेक्शंस होते हैं वो आपका हम बोल सकते हैं कि निर्वाचन आयोग करवाता है क्या, ये भी समझना है। निर्वाचन से उत्पन्न सभी संदेहों और विवादों का निर्णय करना, क्या ये भी निर्वाचन आयोग करता है? तो याद रखना ये तीनों काम निर्वाचन आयोग के नहीं है, ये भी निर्वाचन आयोग नहीं करता, ये भी नहीं करता और ये भी नहीं करता। अर्थात आपका उत्तर होगा इनमें से कोई नहीं। क्लियर? मैंने आपको पहले ही बताया है कि लोकसभा के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, राज्यसभा के उपसभापति, सभापति, अगर हम इनके संदर्भ में बात करते हैं तो अध्यक्ष और उपाध्यक्ष जो होते हैं वो भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ, सॉरी, अनुच्छेद तिरानवे में दिए गए हैं और उपसभापति की व्यवस्था भारतीय संविधान के अनुच्छेद नंबर 89 में की गई है और इनका इलेक्शन जो होता है वो सभा से ही होता है, अप्रत्यक्ष तरीके से ही। सभा के सदस्य अपने बीच में से एक को अध्यक्ष और एक को उपाध्यक्ष के तौर पर चुन लेते हैं। ठीक है, तो ये व्यवस्था नहीं हुआ। और नगर पालिका के नगर निगमों के चुनाव की अगर हम बात करते हैं तो मैंने आपको बताया कि भाग नौ, नौ क में आर्टिकल दो जो उसमें यह व्यवस्था की गई है कि राज्य निर्वाचन आयोग जो होते हैं वो इन स्थानीय निकायों के चुनाव करवाते हैं। और दूसरी बात है कि जब भी कोई विवाद होंगे तो विवाद का निपटारा न्यायालय करता, ना कि निर्वाचन आयोग करता। तो इस प्रकार से तीनों काम जो होते हैं वो निर्वाचन आयोग के नहीं है, इसलिए हम क्या कह सकते हैं कि इनमें से कोई नहीं, ये कोई भी काम निर्वाचन आयोग नहीं करवाता है। ठीक है, अगला प्रश्न पे आते हैं। नेक्स्ट प्रश्न आपका कहता है भारत के निर्वाचन आयोग के कार्य हैं। नंबर एक, संसद एवं राज्य विधानमंडलों के चुनाव कराना, बिल्कुल सही, ये काम करवाता है। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के पदों के लिए चुनाव कराना, ये भी काम करवाता है। किसी राज्य में स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनाव के लिए अनुकूल दशा न होने पर राष्ट्रपति शासन लगाए जाने की संतुष्टि करना, इसको समझने वाली बात है कि क्या राष्ट्रपति शासन लगाए जाने की व्यवस्था चुनाव आयोग करता है, तो ये नहीं करता।
अगला है मुख्य निर्वाचन सूचियां तैयार कराने के लिए कार्य का निरीक्षण निर्देशन देना। हाँ, ये काम निर्वाचन आयोग करता है। तो पहला सही है, दूसरा सही है और चौथा सही है। तो उत्तर कहाँ है आपका? पहला, आ, पहला, दूसरा और चौथा, पहला, दूसरा और चौथा, ये आपके सही उत्तर हैं। उत्तर कौन सा नहीं है? ये नहीं है। तो इसको जरा और डीप में देखते हैं। तो याद रखना है कि संसद एवं राज्य विधानमंडलों के चुनाव तो करवाता ही है, राष्ट्रपति के चुनाव आर्टिकल नंबर 55 के तहत केंद्रीय निर्वाचन आयोग ही करवाता है। उपराष्ट्रपति के चुनाव आर्टिकल नंबर 66 जो है वो भी कहता है केंद्रीय निर्वाचन आयोग ही करवाता है। अगर हम राष्ट्रपति शासन की बात करते हैं तो राज्य का जो राज्यपाल होता है उसको अगर ये विश्वास हो जाए आर्टिकल नंबर थ्री फिफ्टी सिक्स में कि हाँ राज्य सरकार या कोई भी राज्य का शासन चलाने योग्य नहीं है तो वो राष्ट्रपति शासन लगाने की संतुष्टि करता है। तो यहाँ पर राज्यपाल करता है, ये याद रखना, इसलिए हमने इसको नहीं लगाया है। और मुख्य सूची तैयार करने का काम भी निर्वाचन आयोग का होता है, इसलिए हमने चौथे को भी सही किया। तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? एक, दो और चार। तीसरा नहीं है क्योंकि ऐसा काम राज्यपाल करता है। अगला प्रश्न है दोस्तों आपका, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। चलिए विचार करते हैं इन कथनों पर, ये कथन क्या कहते हैं, ठीक है ना, उसके बाद उस हिसाब से हम इसका उत्तर छांटेंगे। है आपका निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्त को समान अधिकार प्राप्त है परंतु मिलने वाले वेतन में असमानता है। देखिए समान अधिकार प्राप्त है लेकिन मिलने वाले वेतन में असमानता है, ये नहीं है, सभी को वेतन भी समान मिलता है, मतलब ये गलत हो गया, सभी को एक समान वेतन मिलता है। दूसरा कथन कहता है मुख्य चुनाव आयुक्त वही वेतन पाने का हकदार है जितना उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को मिलता है। बिल्कुल सही है, जितना वेतन उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों को मिलता है उतना ही वेतन मुख्य चुनाव आयुक्त को भी मिलता है, आर्टिकल नंबर 324 के क्लॉज 4 के तहत। तो आपको याद रखना ये सही है। मुख्य चुनाव आयुक्त को उच्चतम न्यायालय के किसी न्यायाधीश को हटाने के तरीके और कारणों के अतिरिक्त किसी अन्य तरीके और कारण से पद पे नहीं हटाया जा सकता। बिल्कुल सही है, हटाने के लिए आपको उस प्रोसेस को फॉलो करना पड़ेगा और किसी प्रोसेस के तहत आप इसको नहीं हटा सकते। इसका मतलब ये भी क्या है आपका सही कथन है। चौथा कथन है चुनाव आयुक्त का कार्यकाल उनके पदभार संभालने की तारीख से पांच वर्ष अथवा बासठ वर्ष की आयु प्राप्त कर लेने तक होता है। तो गलत है ये, ये पांच वर्ष नहीं है, छह वर्ष है और बासठ वर्ष नहीं है, पैंसठ वर्ष है। तो ये बासठ और पैंसठ और छह की व्यवस्था है, ना कि पांच और बासठ की व्यवस्था। तो ये वाला गलत हो गया। तो सही सही कौन से हुए आपके? एक तो दूसरा वाला सही है और एक तीसरा वाला सही है। तो ऑप्शन में आपके दो और तीन जो है ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट प्रश्न आपका कौन सा है? थोड़ा सा ज्यादा नीचे हो गया, इसको मैं वापस ले आता हूं, है ना। अगले प्रश्न को डिस्कस करते हैं। अगला प्रश्न है 25 नंबर का प्रश्न, और 25 नंबर का प्रश्न क्या कहता है? भारत के निर्वाचन आयोग की शक्तियों एवं कार्यों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक कथन, निर्वाचन नामावली तैयार करना व योग्य मतदाताओं को पंजीकृत करना, क्या यह निर्वाचन आयोग का काम है? तो बिल्कुल निर्वाचन आयोग का यह काम है।
राजनीतिक दलों को मान्यता देना, चिन्हों को आवंटित करना। बिल्कुल राजनीतिक दलों को मान्यता देने का काम भी करता है और उनको चिन्ह आवंटित करने का काम भी निर्वाचन आयोग करता है। तीसरा कथन है, निर्वाचन के समय दलों एवं उम्मीदवारों के लिए आचार संहिता बनाना। तो आचार संहिता बनाने का काम भी निर्वाचन आयोग का बिल्कुल है। इसके आधार पर तीनों कथन सत्य है। ऑप्शन है डी, एक, दो, तीन, तीनों ही सही है। नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न आपका क्या है? नेक्स्ट प्रश्न है, भारत के निर्वाचन आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। चलिए फिर से इन कथनों पर विचार करते हैं। कथन है, अनुच्छेद 324 के तहत संसदीय चुनावों, विधानसभा चुनावों, राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति के चुनावों जो होते हैं कि देखरेख, निर्देश व नियंत्रण का अधिकार चुनाव आयोग के पास होता है। ये कथन बिल्कुल सही है, ये काम केंद्रीय निर्वाचन आयोग ही करता है। यह एक अखिल भारतीय आयोग है, ठीक है। केंद्रीय निर्वाचन आयोग जो है अखिल भारतीय आयोग है, पूरे देश के लिए समान है, उत्तर से दक्षिण, पूरब से पश्चिम, अगर किसी भी राज्य में कोई चुनाव होंगे तो वो केंद्रीय निर्वाचन आयोग ही करवाता है। मुख्य चुनाव आयुक्त एवं अन्य चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति राष्ट्रपति करता, तो बिल्कुल सही, राष्ट्रपति के द्वारा ही इनको नियुक्त किया जाता है। निर्वाचन आयोग की सलाह पर राष्ट्रपति क्षेत्रीय प्रादेशिक आयुक्तों की नियुक्ति करता है, तो बिल्कुल सही व्यवस्था है ये भी। इसका मतलब उपरोक्त सभी आपका उत्तर होगा कि ये सभी कथन सत्य हैं। अगला प्रश्न आपका क्या है, किसी वयस्क नागरिक को धर्म, जाति, वर्ग, संप्रदाय अथवा लिंग भेद के कारण मताधिकार से वंचित नहीं किया जा सकता, यह उपबंध संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो ये उपबंध की बात करना है। सबसे पहले याद रखिए वयस्क मताधिकार क्या है। हमारे देश में हर वो व्यक्ति जो 18 साल का हो गया है, पुरुष हो, स्त्री हो या फिर कोई हो, वो वोटिंग कर सकता है। और ऐसी व्यवस्था जो है वो बिना जाति, धर्म, लिंग, संप्रदाय के भेद के आ, बोल सकते हैं कि दी गई है। संविधान के आर्टिकल नंबर 325 में दी गई है व्यवस्था, ये भी ध्यान रखना, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट आते हैं हम, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है उसको जरा देख लेते हैं। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है, संसद एवं राज्य विधानमंडल के चुनावों संबंधी विषयों में न्यायालय के हस्तक्षेप पर रोक संविधान के किस अनुच्छेद के तहत लगाई गई है? तो याद रखेंगे अनुच्छेद तीन सौ उनतीस के तहत यह व्यवस्था की गई है कि न्यायालय इसमें हस्तक्षेप नहीं कर सकता किसी भी प्रकार से। अगला आपका प्रश्न है, निम्न में से कौन सा मंत्रालय भारत के निर्वाचन आयोग की नोडल एजेंसी के तौर पे काम करता है? तो याद रखेंगे विधि एवं न्याय मंत्रालय जो होता है वो इसके लिए नोडल एजेंसी के तौर पे काम करता है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से कौन भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त नहीं रहे हैं? तो मुख्य चुनाव आयुक्त के तौर पर प्रशांत शर्मा जो है वो कभी पोस्ट पे नहीं रहे हैं। जो सुकुमार सेन थे वो 1950 से 1958 तक रहे थे और ये भारत के पहले चुनाव आयुक्त भी थे, बंगाल से थे, जिनको पद्म विभूषण का पुरस्कार भी दिया गया था। इसके बाद अगर हम बात करें टी एन शेषन के, तो ये 1990 से उन्नीस यानी कि 1996 के बीच में पद पर रहे थे। और हम रमा देवी की बात कर लें तो ये 1990 में भारत की पहली महिला मुख्य चुनाव आयुक्त के तौर पर काम करने वाली महिला थी। तो इस प्रकार से जो आपका ऑप्शन सी है वो प्रशांत शर्मा कभी भी भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त नहीं रहे, ये ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है, चुनाव में धांधली जिसको हम बोलते हैं रिगिंग, बूथ कैप्चरिंग, निर्वाचन रद्द करने का जो अधिकार है वो आ, किसको दिया गया? इसके साथ ही हिंसा व अन्य अनियमितताओं के आधार पर किसके पास दिया गया? तो याद रखेंगे ये पूरा जो अधिकार है वो हमारे संविधान ने भारत के निर्वाचन आयोग को दिया है। तो भारत का निर्वाचन आयोग जो होगा वो इन सब के संदर्भ में कहीं ना कहीं आ, बोल सकते हैं अपना कदम उठा सकता है। अगला प्रश्न है, भारत का निर्वाचन आयोग निम्न में से किस प्रकार का निकाय है? एक संवैधानिक निकाय है, गैर संवैधानिक निकाय है, सांविधिक निकाय है या इनमें से कोई नहीं? तो याद रखें संविधान का आर्टिकल नंबर 324 कहता है कि निर्वाचन आयोग बनाया जाएगा, और मैंने आपको बताया कि आर्टिकल नंबर 324 मतलब अगर कोई भी व्यवस्था संविधान में लिखी गई है तो वो संवैधानिक होगी। इसका मतलब ये आयोग जो है वो एक संवैधानिक निकाय के तौर पर है, एक भारतीय लेवल की व्यवस्था है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रश्न नंबर तैंतीस, थर्टी थ्री कहता है किस संविधान संशोधन के बाद से मताधिकार की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई है? तो इसका उत्तर है इकसठवें संविधान संशोधन द्वारा 1988। 1988 में भारतीय संविधान में इकसठवें नंबर का संशोधन किया गया था। प्रारंभ में देखा गया था कि भारत में चुनाव में जो मताधिकार की आयु थी वो 21 वर्ष थी और इसको घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया था, क्योंकि हम चाहते थे कि ज्यादा से ज्यादा लोग आएं और इस चुनाव के महोत्सव में भाग लें, लोकतंत्र के महोत्सव में भाग लें, ज्यादा से ज्यादा लोग वोटिंग करें। क्लियर? अच्छा, नेक्स्ट प्रश्न है, प्रश्न नंबर 34 कहता है जनप्रतिनिधि अधिनियम 1951 संविधान के किस अनुच्छेद के तहत संसद द्वारा पारित किया गया था? तो जनप्रतिनिधि अधिनियम जो है वो भी संविधान के अनुच्छेद के तहत आया था और ये व्यवस्था अनुच्छेद के 327 में की गई है। किसमें? अनुच्छेद 327 में की गई है। ठीक है, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 35, भारत में निर्वाचन के लिए अभी तक कितने परिसीमन आयोगों का गठन किया जा चुका है? आपका उत्तर होगा 4। परिसीमन आयोग की अगर हम बात करें तो परिसीमन आयोग भारतीय संविधान के आर्टिकल नंबर 82 के तहत व्यवस्था की गई है। ये, ये आर्टिकल कहता है कि प्रत्येक जनगणना के बाद जनगणना में जनसंख्या में जो भी परिवर्तन होगा उस परिवर्तन के आधार पर संसद में और राज्य के विधानमंडल जो होते हैं इनमें सदस्यों की संख्या में बदलाव किया जाएगा। और अब तक ऐसा आयोग भारत में 4 बार बना है। सबसे पहली बार 1952 में बना था, दूसरी बार 1963 में, फिर 1973 में और चौथी बार सन 2002 में बना था। सन 2002 के बाद कोई परिसीमन आयोग नहीं बनाया गया, क्योंकि इस परिसीमन आयोग ने अपनी रिपोर्ट में कहा था कि 2026 तक पुनः समायोजन नहीं होगा। मतलब अब 2026 तक परिसीमन आयोग की व्यवस्था नहीं होगी। जब 2021 की जनगणना होगी उसके बाद जो रिकॉर्ड आएँगे उसके आधार पर 2026 के बाद कोई परिसीमन आयोग बनेगा और इस पर कोई विचार करेगा। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 36। प्रश्न नंबर 36 जो है उसमें भी कथन दिए हैं। कथन है पहला, भारत के निर्वाचन आयोग के मुख्य निर्वाचन आयुक्त को उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन के बराबर वेतन का संदाय किया जाता है। बिल्कुल सही है, उसके बराबर ही वेतन दिया जाता है। भारत के निर्वाचन आयोग के मुख्य निर्वाचन आयुक्त का कार्यकाल पद ग्रहण करने की तारीख से छह वर्ष की अवधि या पैंसठ वर्ष की आयु जो भी पहले हो तब तक होगा। बिल्कुल सही है, छह वर्ष और पैंसठ वर्ष की व्यवस्था ही की गई है। नेक्स्ट है, एक चुनाव आयुक्त किसी भी समय मुख्य चुनाव आयुक्त को संबोधित स्वहस्ताक्षरित लेख के द्वारा अपना त्याग पत्र दे सकता है। तो दोस्तों यहाँ याद रखना है कि राष्ट्रपति को ही अपना त्याग पत्र देता है। कोई भी ऐसा आयोग जो संवैधानिक है, केंद्रीय स्तर का है, वो आयोग का जो अध्यक्ष रहेगा, जो सदस्य रहेंगे, वो राष्ट्रपति को संबोधित करके ही अपना त्यागपत्र देते हैं और अपने पद से हट सकते हैं। तो यहाँ पर त्यागपत्र जो है वो ना कि मुख्य चुनाव आयुक्त को देगा बल्कि राष्ट्रपति को देकर ही पद त्याग करता है। इस आधार पर आपका जो सही उत्तर होगा वो ए होगा, एक तथा दो, कथन एक और दो जो है वो सत्य है, बाकी तीसरा कथन असत्य है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस कहता है, देश में स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव संपन्न कराना किसकी ज़िम्मेदारी है? तो यह ज़िम्मेदारी भारत के निर्वाचन आयोग की है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 324 में कहा गया है कि संसद के चुनाव करवाना हो, विधानमंडलों के चुनाव करवाना हो, राष्ट्रपति के चुनाव हो या फिर उपराष्ट्रपति के चुनाव हो, ये सभी चुनाव करवाने की ज़िम्मेदारी निर्वाचन आयोग की है और ये चुनाव वो स्वतंत्र तरीके से निष्पक्ष रूप से ही करवाएगा ताकि लोकतंत्र जो हो उसको मजबूती मिले। क्लियर? अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 38, कहता है भारत में मत देने का अधिकार है। दोस्तों मत देने का अधिकार एक वैधानिक अधिकार है, संविधान में कहीं भी इसकी बात नहीं की गई है, इसलिए इसको संवैधानिक मताधिकार नहीं कह सकते। ये एक प्रकार का वैधानिक अधिकार है जिसको हमारी सरकार हमें उपलब्ध करवाती है। अगला प्रश्न है, भारत में मताधिकार और निर्वाचित होने का अधिकार मिलता है। दोस्तों याद रखना है भारतीय संविधान में अनुच्छेद नंबर 327 जो है उसके अधीन एक अधिनियम बनाया था भारत की सरकार ने और उस अधिनियम का नाम था जनप्रतिनिधि अधिनियम 1951 और इसी के तहत भारत में मताधिकार और निर्वाचित होने का अधिकार हम सभी को मिलता है। और इसी आधार पर मैंने आपको कहा है कि जो मताधिकार है वो एक वैधानिक अधिकार है, ना कि एक संवैधानिक अधिकार। वैधानिक अधिकार क्या होता है? ऐसे अधिकार जो आपको संसद के द्वारा अधिनियम बनाकर प्राप्त होते हैं वो अधिकार वैधानिक अधिकार होते हैं, जबकि ऐसे अधिकार जो संविधान के द्वारा प्रदत्त होते हैं वो संवैधानिक अधिकार होते हैं। जैसे कि आपका संपत्ति का अधिकार है। अब ये संपत्ति का अधिकार जो होता है वो तीन सौ क के तहत आपको दिया गया। अब देखो संविधान में ये वर्णित है, अधिकतर जगह ये होता है कि इसको वैधानिक अधिकार के तौर पर बताया जाता है, परंतु ये एक संवैधानिक अधिकार है क्योंकि ये संविधान में दिया गया है। क्लियर? वैसे ही जो मौलिक अधिकार है आपके वो संवैधानिक अधिकार है, क्यों? क्योंकि वो आपके संविधान में वर्णित हैं, लेकिन जो मताधिकार है वो संविधान में कहीं नहीं दिया गया। इसका मतलब क्या कि ये एक संवैधानिक अधिकार नहीं है। इसका वर्णन कहाँ किया गया है? जनप्रतिनिधि अधिनियम 1951 के तहत। इसलिए एक प्रकार का वैधानिक अधिकार है जो भारतीय संविधान के आर्टिकल 327 के तहत आता है। क्लियर? 327 में यह व्यवस्था की गई है कि इस प्रकार की व्यवस्था सरकार करेगी, इसलिए सरकार ने यह व्यवस्था की है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर 40, ये कहता है परिसीमन आयोग का मुख्य कार्य होगा। तो परिसीमन आयोग का मुख्य कार्य क्या होता है देखते हैं जरा। आम चुनाव संपन्न करवाना बिल्कुल नहीं, आम चुनाव संपन्न करवाने का काम जो होता है वो तो आपका निर्वाचन आयोग करता है। दूसरा है विगत जनगणना के आधार पर चुनाव क्षेत्रों की सीमा का निर्धारण करना। तीसरा है राजनीतिक दलों का पंजीकरण करना और चौथा है सभी। तो दोस्तों जब पहला गलत हो गया तो सभी तो हो नहीं सकता, एक और चौथा ऑप्शन आपका कट जाएगा। राजनीतिक दलों का पंजीकरण करने का काम भी निर्वाचन आयोग का होता है। इसका मतलब ऑप्शन नंबर बी जो है विगत जनगणना के आधार पर चुनाव क्षेत्रों की सीमा का निर्धारण करना, वो परिसीमन आयोग का होता है, जो भारतीय संविधान के आर्टिकल नंबर 82 के तहत बनाया जाता है सरकार के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 41 है, चुनाव आयोग द्वारा राजनीतिक दलों के पंजीकरण की व्यवस्था की गई है। तो याद रखना है चुनाव आयोग के द्वारा राजनीतिक दलों के पंजीकरण के लिए अलग से एक अधिनियम बनाया गया है और वो अधिनियम जो है वो 1951 में बनाया था, जनप्रतिनिधि अधिनियम, निर्वाचित होने का अधिकार और मताधिकार का अधिकार। मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था जनप्रतिनिधि अधिनियम 1951 के तहत यह व्यवस्था की गई है हमारे देश में। नेक्स्ट है प्रथम परिसीमन आयोग कब गठित किया गया था? तो इसका उत्तर है 1952 में। 1952 में पहला परिसीमन आयोग गठित किया गया था और मैं आपको बता चुका हूं कि अब तक हमारे देश में चार बार परिसीमन आयोग गठित किया जा चुका है, 1952, 1963, 1973 और 2002। क्लियर? अब जो होगा वो 2026 के बाद होगा, 2026 तक कोई परिसीमन आयोग का गठन नहीं किया जाएगा। क्लियर? अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित है, असुमेलित है? असुमेलित है का मतलब ये जो सामने आपको एक तरफ वर्ष दिया है, एक तरफ परिसीमन आयोग दिया है, कौन सा आयोग किस वर्ष बना था इसका आपको जोड़ी बनाना है। ठीक है, प्रथम परिसीमन आयोग 1952 में बना था, बिल्कुल सही है। दूसरा परिसीमन आयोग 1963 में बना था, बिल्कुल सही है। तीसरा परिसीमन आयोग 1975 दिया गया है, लेकिन अभी हमने क्या डिस्कस किया 1973, मतलब ये वाला गलत है। आपका उत्तर क्या हो जाएगा? तीसरा, तीसरा परिसीमन आयोग 1975 में नहीं 1973 में बना था, ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर? चलिए आगे बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निर्वाचन आयोग की शक्तियों को विस्तारित किया गया है। निर्वाचन आयोग की शक्तियों को विस्तारित किया गया है किस अधिनियम के द्वारा? तो याद रखेंगे जनप्रतिनिधि अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के द्वारा, जब आपको मताधिकार का और निर्वाचित होने का अधिकार प्रदान किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन जिसको हम ईवीएम कहते हैं का सर्वप्रथम प्रयोग किस राज्य में किया गया था? अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ से डायरेक्टली फैक्ट आपसे पूछ सकते हैं। तो ईवीएम का पहला जो प्रयोग है वो केरल राज्य में किया गया था, याद रखना है, सबसे पहले केरल राज्य में ही ईवीएम का प्रयोग किया गया था। नेक्स्ट है, ईवीएम से संपूर्ण आम चुनाव किस वर्ष संपन्न कराए गए थे? है ना, ईवीएम का प्रयोग तो पहले हो गया था लेकिन बड़े लेवल पर नहीं हुआ था। पूरी तरीके से जो आम चुनाव ईवीएम के आधार पर हुए थे वो 2004 में हुए थे। 2004 के जो आम चुनाव थे वो ईवीएम से पूरी तरीके से संपन्न करवाए गए थे। ठीक है, अगला प्रश्न है, वीवीपैट वीवीपैट जो मशीन है उसका सबसे पहला प्रयोग किस राज्य में किया गया था? तो वीवीपैट मशीन का सबसे पहला प्रयोग नॉर्थ ईस्ट के राज्य नागालैंड में किया गया था, है ना, नागालैंड में सबसे पहले इसका प्रयोग किया गया था, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वीवीपैट मशीन का निर्माण किसके द्वारा किया गया है? तो ऑप्शन नंबर एक Bharat electronic limited, option number B electronic corporation India limited, option number C है ए और बी दोनों। इन दोनों ने मिलकर वीवीपैट मशीन को बनाया था, जिसका सबसे पहली बार प्रयोग नागालैंड के चुनाव में किया गया था हमारे देश में। अगला प्रश्न है, लोकसभा एवं राज्यसभा के लिए चुनाव की अधिसूचना किसके द्वारा जारी की जाती है? तो याद रखना, चुनाव की अधिसूचना राष्ट्रपति जारी करता है। अधिकतर लोग ये जानते हैं कि निर्वाचन आयोग नहीं, निर्वाचन आयोग का काम सिर्फ ये है कि वो शांतिपूर्ण तरीके से, स्वतंत्र रूप से, निष्पक्ष तरीके से चुनाव करवाए, चुनाव चिन्ह बांटे, और ये सभी काम निर्वाचन आयोग के। लेकिन जो अधिसूचना होती है कि वो कौन जारी करेगा, राष्ट्रपति जारी करता है। विधानसभा एवं विधान परिषद के लिए चुनाव की अधिसूचना किसके द्वारा जारी की जाती है? देखो सेम क्वेश्चन है बट इसको हमने स्टेट लेवल पे किया है। तो विधानसभा एवं विधान परिषद के चुनाव की अधिसूचना राज्यपाल जारी करता है। केंद्र में कौन करेगा? राष्ट्रपति। और राज्य में कौन जारी करता है अधिसूचना चुनाव की? राज्यपाल। अगला प्रश्न है, सुशील चंद्रा कौन से क्रम के मुख्य निर्वाचन आयुक्त है? तो याद रखेंगे ये चौबीसवें नंबर के मुख्य निर्वाचन आयुक्त हैं। याद रखना कौन से नंबर के? चौबीसवें नंबर के मुख्य निर्वाचन आयुक्त हैं सुशील चंद्रा। क्लियर? अच्छा, सुशील चंद्रा जो है वो यूपी से है और यूपी में बोल सकते हैं कि इसके पहले ये हमारे देश के टैक्स डिपार्टमेंट जो होता है उसके अध्यक्ष के पद पे थे और उसके बाद इनको मुख्य चुनाव आयुक्त बना दिया गया है। अगला प्रश्न है, वर्तमान में कौन भारतीय निर्वाचन आयोग में शामिल नहीं है? वर्तमान में कौन भारतीय निर्वाचन आयोग में शामिल नहीं है? भारतीय निर्वाचन आयोग एक तीन सदस्यीय व्यवस्था है, वर्तमान में बहुसदस्यीय है, एक मुख्य आयुक्त और दो अन्य आयुक्त होंगे। तो यहाँ पर जो नाम दिए गए इनमें से कौन बिल्कुल इन तीनों में शामिल नहीं है? तो याद रखना है, सुशील चंद्रा जो है वो मुख्य चुनाव आयुक्त हैं, ये याद रखिएगा। राजीव कुमार अन्य चुनाव आयुक्त के तौर पर है और सुनील अरोरा जो है वो इसमें शामिल नहीं होंगे, ठीक है ना, ये याद रखना है, सुनील अरोरा जो है वो शामिल नहीं है। तीन शामिल हैं, अनूप चंद्र, राजीव कुमार और सुशील चंद्रा जी। क्लियर? चलिए अगला है, अच्छा ये सुनील अरोरा कौन है? तो याद रखना है सुनील अरोरा जो है वो 2018 से लेके 2021 तक मुख्य चुनाव आयुक्त थे, मतलब ये पिछले चुनाव आयुक्त थे, अब ये किसी भी पोस्ट पर नहीं है चुनाव आयुक्त में। भारतीय निर्वाचन आयोग की स्थापना कब हुई थी? 25 जनवरी 1950 को भारतीय निर्वाचन आयोग की स्थापना हुई थी, इसलिए हम 25 जनवरी को वोटर्स डे के तौर पर भी सेलिब्रेट करते हैं। अगला प्रश्न है, भारतीय निर्वाचन आयोग का सचिवालय हेडक्वार्टर कहां पर है? तो याद रखेंगे नई दिल्ली में इसका सचिवालय स्थापित किया गया है। ठीक, नेक्स्ट प्रश्न है, लोकसभा एवं प्रत्येक राज्य की विधानसभा के लिए निर्वाचन वयस्क मताधिकार के आधार पर होगा, यह उपबंध संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? आपका उत्तर होगा अनुच्छेद नंबर 326। अनुच्छेद नंबर 326 के तहत वयस्क मताधिकार की बात की गई है। इसी के तहत हमारे देश में कहीं ना कहीं जो व्यवस्था है वो की गई है। अगला प्रश्न है, विधायिका का चुनाव के संबंध में संसद में कानून बनाने की शक्ति संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो अनुच्छेद नंबर 327 के तहत इस प्रकार की व्यवस्था की गई है। ठीक है, अगला प्रश्न है, किसी राज्य के विधानमंडल को उनके चुनाव के लिए कानून बनाने की शक्ति संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित की गई है? तो इसका उत्तर भी है 328। आर्टिकल नंबर 328 जो है वो इसकी व्यवस्था करता है, याद रखना है। अगला प्रश्न है, भारतीय निर्वाचन आयोग को पुनः तीन सदस्यीय आयोग कब बनाया गया था? तो भारतीय निर्वाचन आयोग को अक्टूबर 1993 में पुनः तीन सदस्यीय बनाया गया था। ध्यान रखिएगा, 25 जनवरी को 1950 को निर्वाचन आयोग की स्थापना की गई, इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में बनाया गया और इसके पहले निर्वाचन आयोग के तौर पर आपने सुकुमार सेन को घोषित किया था, वो 1950 से 1958 तक 8 साल तक इस पद पर बने रहे थे। और इसके बाद लगातार हम बात करें तो 15 अक्टूबर 1989 में जाकर इसमें कोई परिवर्तन किया गया था, है ना। और सबसे पहली बार 16 अक्टूबर 1989 को चुनाव आयोग को तीन सदस्यीय निकाय बनाया था, लेकिन उसके बाद 1990 में वापिस ये एक सदस्यीय हो गया और फाइनली 1993 में इसको पुनः तीन सदस्यीय बनाया गया। तो क्वेश्चन के हिसाब से हम देखें तो 1993 जो है उसमें इसको पुनः तीन सदस्यीय बनाया गया था। अगर यहाँ पर पुनः नहीं होता तो आप उन्नीस सौ उनब्बे लगाते, 1989 लगाते, क्योंकि इसी समय पहली बार तीन सदस्यीय किया गया था। लेकिन यहाँ पर पुनः शब्द आ गया है, पुनः तीन सदस्यीय, तो 1993 में किया गया था। ठीक है, अगला प्रश्न है, कथन दिए गए, इन कथन में से आपको सत्य को छांटना है कि कौन सा कथन सत्य है। पहला कथन है, संविधान में निर्वाचन आयोग के सदस्यों की योग्यता निर्धारित नहीं की गई है। क्लियर? तो इस कथन की अगर हम बात करें तो क्या इस कथन से आपको लगता है कि उनके लिए कोई योग्यता है जो कानूनी तौर पर हो, शैक्षिक हो, प्रशासनिक या न्यायिक हो? तो याद रखना है कि नहीं की गई है। अगर ये बात की जाए तो इसको देखिए। दूसरा है, संविधान में चुनाव आयोग के सदस्यों का कार्यकाल निर्दिष्ट नहीं किया गया है। तीसरा है, संविधान में सेवानिवृत्त चुनाव आयुक्त को सरकार द्वारा किसी और नियुक्ति से वंचित नहीं किया गया है। तो सत्य की हम बात करें तो उपरोक्त सभी सत्य हैं। क्यों? क्योंकि निर्धारित नहीं है कि क्या योग्यता होनी चाहिए, कार्यकाल निर्दिष्ट नहीं है क्योंकि राष्ट्रपति ने निर्धारित किया है, और सरकार द्वारा किसी और नियुक्ति से वंचित नहीं किया गया, ऐसा नहीं है, वंचित है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। भारतीय निर्वाचन आयोग के मुख्य निर्वाचन आयुक्तों एवं अन्य निर्वाचन आयुक्तों के वेतन भत्ते किस निधि से दिए जाते हैं? संचित निधि से दिए जाते हैं। हमारे देश में जितना भी पैसा हो, वो पैसा ब्याज से आता हो, वो पैसा टैक्स से आता हो, वो पैसा ऋण से आता हो, किसी भी प्रकार से पैसा हमारे देश में आता हो तो उसको संचित निधि इन सब में बोल सकते हैं कि सेव करके रखा जाता है, और इसकी व्यवस्था भारतीय संविधान के आर्टिकल 266 क्लॉज 1 में की गई है। संचित निधि से ही इसके वेतन दिए जाते हैं। अन्य है, अन्य निर्वाचन आयुक्तों एवं प्रादेशिक आयुक्तों को किस की सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा पद से हटाया जा सकता है? तो यहाँ पर याद रखिएगा, जब अन्य निर्वाचन आयुक्तों की बात हो और प्रादेशिक निर्वाचन आयुक्त की बात हो और उनको हटाने की बात की जा रही हो, तो भारत के जो मुख्य निर्वाचन आयुक्त होते हैं इनकी सिफारिश के आधार पर इनको पद से हटा सकता है। लेकिन कौन हटाएगा? राष्ट्रपति। हटाने की पावर राष्ट्रपति के पास है, बस यहाँ पर परामर्श कर सकता है, सिफारिश हो सकती है, बस उससे ज्यादा और कुछ नहीं। मुख्य निर्वाचन आयुक्त को पद से हटाने संबंधी उपबंध संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित हैं? तो इस संबंधित अनुच्छेद 324 के क्लॉज 5 में दिए गए हैं। 324 का जो क्लॉज 5 है, यहां पर कहा गया है कि मुख्य निर्वाचन आयुक्त को पद से कैसे हटाया जा सकता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिले में प्रत्येक निर्वाचन क्षेत्र के लिए निर्वाचन अधिकारी व प्रत्येक मतदान केंद्र के लिए पीठासीन अधिकारी की नियुक्ति कौन करता है? तो याद रखिएगा, इसमें जिला निर्वाचन अधिकारी जो होता है वो करता है। ये सबसे नीचे का व्यक्ति होता है जिला निर्वाचन अधिकारी इस संदर्भ में, जो किसी भी जिले का कलेक्टर होता है। किसी भी जिले के कलेक्टर को आप जिला निर्वाचन अधिकारी नियुक्त करते हैं और इसके द्वारा ही ऐसे किसी व्यक्ति की नियुक्ति की जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पैंसठ कहता है, राज्य स्तर पर चुनाव आयोग की सहायता कौन करता है? तो याद रखना, राज्य स्तर पर चुनाव आयोग की जो सहायता करता है वो मुख्य निर्वाचन अधिकारी करता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, मुख्य निर्वाचन अधिकारी की नियुक्ति कौन करता है? तो मुख्य निर्वाचन अधिकारी की नियुक्ति जो है वो राज्य स्तर पर होती है और इसकी नियुक्ति मुख्य निर्वाचन आयुक्त राज्य सरकार की सलाह पर करता है, ठीक है। अगला प्रश्न क्या कहता है, प्रादेशिक आयुक्तों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो प्रादेशिक आयुक्तों की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। आर्टिकल नंबर 324 के क्लॉज 4 के तहत राष्ट्रपति को अधिकार दिया गया है, ठीक है। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन है 68 कहता है, निर्वाचन आयुक्तों व प्रादेशिक आयुक्तों की सेवा शर्तें पदावधि किसके द्वारा निर्धारित की जाती हैं? तो ये सेवा शर्तें और पदावधि का निर्धारण भी राष्ट्रपति ही करता है। ये अधिकार भी आर्टिकल 324 के क्लॉज 4 के तहत ही राष्ट्रपति को दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर 69। क्वेश्चन नंबर 69 जो है वो आपका क्या कहता है, इसमें कथन दिए गए हैं, इन कथनों पर आपको विचार करना है कि ये कथन सही है कि गलत है। पहला कथन है, चुनाव आयोग एक अखिल भारतीय संस्था है, बिल्कुल सही है। चुनाव आयोग एक अखिल भारतीय संस्था है, पूरे देश के चुनाव जो होते हैं वो इसको ये दायित्व दिया गया है कि ये संपूर्ण करवाए। अगला कथन है आपका, राज्यों में होने वाले पंचायत व निगम चुनाव से कोई, उसका कोई संबंध नहीं है। तो पंचायत व निगम चुनाव जो आपके होते हैं वो राज्य निर्वाचन आयोग करवाता है। आर्टिकल नंबर 243 में जो, 243 का ट है और 243 का य क है, इनके तहत कहीं ना कहीं बोल सकते हैं कि ये राज्य निर्वाचन आयोग का काम है, ना कि भारतीय केंद्रीय निर्वाचन आयोग का काम है, ठीक है। अगला आपका कथन है, निर्वाचन आयुक्तों की सेवा शर्तें तथा पदावधि राष्ट्रपति द्वारा निर्धारित की जाती हैं, तो बिल्कुल सही है, भारत का राष्ट्रपति इन चीज का निर्धारण करता है। अगला कथन है आपका, प्रादेशिक आयुक्तों की सेवा शर्तें तथा पदावधि राज्यपाल द्वारा निर्धारित की जाती हैं, बिल्कुल गलत, राज्यपाल इनका निर्धारण नहीं करता है, इनका निर्धारण भारत का राष्ट्रपति करता है अनुच्छेद नंबर 324 के क्लॉज 4 के तहत। इस आधार पर आपका उत्तर होगा पहला A one two three, clear. Next प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 70, ये क्या कहता है, ये कहता है कि कुछ कथन दिए, इन पर विचार करना है। पहला कथन है, अखिल भारतीय स्तर पर मुख्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है, बिल्कुल सही है, राष्ट्रपति भारतीय संविधान के आर्टिकल नंबर 324 के क्लॉज 2 के तहत ये काम करता है। अगला है, प्रादेशिक स्तर पर प्रादेशिक आयुक्त की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, बिल्कुल सही है, ये राष्ट्रपति के द्वारा ही की जाती है। नेक्स्ट है आपका, मुख्य निर्वाचन अधिकारी की नियुक्ति मुख्य निर्वाचन आयुक्त करता है, ठीक है, आर्टिकल नंबर 324 के क्लॉज 4 के तहत ये करता है। आपका नेक्स्ट कथन है, उप निर्वाचन आयुक्त सिविल सेवा से कार्यकाल व्यवस्था के आधार पर चुने जाते हैं, बिल्कुल आर्टिकल नंबर 324 के क्लॉज 4 के तहत यह व्यवस्था सही है। इसका मतलब आपका उत्तर होगा उपरोक्त सभी कथन जो हैं वो सही हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 71। क्वेश्चन नंबर 71 कहता है कि कुछ कथन दिए गए हैं, इन पर आपको विचार करना है। पहला कथन है, मुख्य निर्वाचन आयुक्त को उस रीति से हटाया जा सकेगा जिस प्रकार उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाया जाता है। बिल्कुल सही है, जैसे आप सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश को हटाते हैं उसी प्रकार से आप इसको भी हटा सकते हैं। संविधान का आर्टिकल नंबर 324 क्लॉज 4 आपको इस बात की इजाजत देता है। अन्य निर्वाचन आयुक्त को मुख्य निर्वाचन आयुक्त की सिफारिश पर हटाया जा सकता है। बिल्कुल सही, 324 के क्लॉज 5 के तहत यह है राष्ट्रपति हटाएगा, परंतु अन्य निर्वाचन आयुक्त को हटाने से पहले वो मुख्य निर्वाचन आयुक्त की सिफारिश को देखता है। नेक्स्ट है, मुख्य निर्वाचन आयुक्त व अन्य निर्वाचन आयुक्त अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को देते हैं, संबोधित करते, बिल्कुल सही है। अनुच्छेद नंबर 324 के तहत ये राष्ट्रपति को संबोधित करके अपना त्यागपत्र देते हैं, मतलब 1 2 3 तीनों सही है, आपका उत्तर हो जाएगा उपरोक्त सभी। क्लियर। चलिए अंतिम क्वेश्चन देखते हैं आज के इस लेक्चर का। वो क्वेश्चन कहता है कि भारत के निर्वाचन आयोग के शक्ति एवं कार्य की प्रकृति है, है ना। भारत का निर्वाचन आयोग जो भी काम करता है उसके पास जो भी शक्ति है वो किस प्रकार के हैं। आ, पहला कथन है प्रशासनिक, तो क्या इसके काम प्रशासनिक हैं? आप बिल्कुल इसके काम प्रशासनिक कह सकते हो, क्योंकि जब भी इलेक्शन होते हैं तो उस समय की पूरी व्यवस्था जो होती है वो निर्वाचन आयोग के अधीन ही होती है और उसके द्वारा ही ये चीजें की जाती हैं। क्या सलाहकारी व्यवस्था? बिल्कुल, निर्वाचन आयोग एक सलाहकारी भी है, क्योंकि जब प्रादेशिक आयुक्त की नियुक्ति की जाती है तो इसे सलाह ली जाती है। कई सारे काम होते हैं जो इसकी सलाह पर ही किए जाते हैं, इसका मतलब ये सलाहकारी व्यवस्था भी है। क्या ये अर्ध न्यायिक व्यवस्था है? बिल्कुल, इसको हम अर्ध न्यायिक व्यवस्था के अंतर्गत भी लेते हैं। इसका मतलब उपरोक्त सभी 1 2 3 तीनों कथन आपके सही हैं। इस आधार पर आज के इस लेक्चर में हमने लगभग 72 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, जिसके अंतर्गत मैंने कोशिश की है कि केंद्रीय निर्वाचन आयोग से संबंधित सभी एस्पेक्ट जो होते हैं, सभी पक्षों को चर्चा की जा सके। इस आधार पर आपके कोई भी एग्जाम में अगर प्रश्न छूटता है तो ये बहुत मुश्किल होगा, क्योंकि सभी प्रश्नों को इसमें देख लिया है। ठीक है, अगले लेक्चर में हम राज्य निर्वाचन आयोग की बात करेंगे। तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।